हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, NTPC अभ्यर्थियों के लिए दो तीन बड़ी अपडेट आ रही है आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट से। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ये आपका आरआरबी रांची का ऑफिशियल वेबसाइट है और दोस्तों ये सूचनाएं आपको आरआरबी की 21 जोन में देखने को मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर 20/7/2022 का डेट में टोटल दो नोटिफिकेशंस आई हैं रेलवे के द्वारा और उसके बाद 19 तारीख का डेट में भी नोटिफिकेशंस आए थे। तो बारी बारी से हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जो हमारा 19/7/2022 का डेट में जो नोटिस आया है वो आपका link for candidate to exercise their choice of language in computer based typing skill test. तो दोस्तों यहाँ पर रेलवे ने लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया है। चलिए मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो लिंक को क्लिक करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको सामने दिखे मिलेगा। तो यहाँ दोस्तों आपको अपना रोल नंबर डालना है, जो आपका रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी याद है, और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ और ये जो दोस्तों को आप कोड देख रहे हो इसको हूबहू आपको यहाँ पर टाइप करके और सबमिट पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों वहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, क्या ऑप्शन मिलेगा कि आपको जो टाइपिंग करना है किस लैंग्वेज में करना है, हिंदी या इंग्लिश में। तो ये आपका पहला नोटिस है। अगर आप कोई सिलेक्शन नहीं करते हो तो डिफ़ॉल्ट आपका इंग्लिश वहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं हमारा सेकेंड नोटिफिकेशन जो 19 तारीख के डेट में जारी हुआ था, वो देखिए यहाँ पर notice for candidate shortlisted for computer based typing skill test. तो दोस्तों यहाँ पर जो कैंडिडेट है वो अपना इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आप देख सकते हो कि इसमें आपका टाइपिंग Skill Test में सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो सारा जानकारी यहाँ पर उपलब्ध है, आपका रोल नंबर यहाँ मौजूद है, तो आप उसको डाउनलोड करके आप देख सकते हो कि लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है। ठीक है, अब चलते हैं अगले नोटिफिकेशन जो आपका है 20/7/2022 के डेट में जारी हुआ है। तो देखिए यहाँ पर link for C T slip C B T two score card question paper of level 4 and 6 and shortlisted status for C B A T. So friends यहाँ पर सी टी स्लिप आपको देखने को मिलेगा और साथ ही साथ सी बी टी टू का स्कोर कार्ड देखने को मिलेगा। क्वेश्चन पेपर, तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे लेवल 4 एंड लेवल 6 के and shortlist status for C B A T. अब चलते हैं हमारे जो 20 तारीख के डेट में 20/7/2022 के डेट में जो सूचना जारी हुआ है वो क्या है। तो देखिए यहाँ पर लिंक फॉर सी टी स्लिप, तो यहाँ पर सी टी स्लिप आपको देखने को मिलेगा, सी बी टी टू का स्कोर कार्ड देखने को मिलेगा, question paper of level 4 and level 6 and shortlisted status for C B A T. तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। जो लेवल 6 और लेवल 4 में जो एग्जामिनेशन दिए थे तो उनका स्टेटस भी देखने मिलेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए मैं इसको क्लिक करके दिखा देता हूँ।
सो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आपके सामने मिलेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर और साथ ही साथ डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है और लॉगिन करना है, तो सारा कुछ यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। और सबसे लास्ट जो नोटिफिकेशन है और सबसे लेटेस्ट जो है उसको बोल लो तो दोस्तों सबसे लेटेस्ट जो सूचना है वो है दिव्यांगजनों के लिए, ठीक है। वो दिव्यांगजनों के लिए क्या है, तो notice for exemption certificate for P W B D candidate shortlisted for computer based typing skill test C B T S T. तो दोस्तों ये दिव्यांगजनों के लिए सूचना है। तो चलिए इस सूचना को हम डाउनलोड करके और इसमें डिटेल में देख लेते हैं कि सूचना में क्या है। सो फ्रेंड्स, ये रहा वो सूचना आपके स्क्रीन पर, government of India ministry of railway railway recruitment board proforma for exemption certificate for P W B D candidate shortlisted for computer based typing skill test. So friend, यहाँ पर आपको परफॉर्मा की जानकारी मिलेगी कि किस परफॉर्मा में हमको जो अपना सर्टिफिकेट है उसको बनवाना है, और इसके रिगार्डिंग चैनल पे ऑलरेडी दो तीन वीडियो है, तो आप जाके वहाँ पर क्लियर अगर नहीं हो पाता है तो दो तीन बार आप इसको रिवाइंड करके देख सकते हो, तो आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस कर लेता हूँ। तो देखिए, the second stage C B T for level five three two was held from 12 June 2022 to 17 June 2022. The result for pay level 5 and 2 were published on 18 July 2022. The CBT ST for shortlisted candidate for pay level 5 and 2 is tentatively scheduled from 12 8 2022 subject to prevailing conditions. दोस्तों इन डेट्स में आपका सारा जो प्रक्रिया है वो कंप्लीट हुआ है। और उसके बाद सेकेंड नंबर में आते हैं, देखिए यहाँ पर in term of para 13.4 of CEN 1 oblique 2019, the shortlisted PWBD candidate who are permanently disabled due to blindness, low vision, cerebral palsy and locomotor disability with not less than 40% permanent disability may be exempted for CBT-ST, provided they upload a scanned copy of typing skill test exemption certificate issued by competent medical board constituted by center or state government in the format prescribed in Annexure 5E. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि जैसे नोटिफिकेशन नंबर के पॉइंट नंबर 13.4 में ऑलरेडी इसका उल्लेख है कि जो दिव्यांगजन 40% डिसेबिलिटी है और ये दो तीन कैटेगरी आप जो देख रहे हो, blindness, low vision, cerebral palsy और locomotor disability with not less than 40%, तो आपका 40% से कम नहीं होना चाहिए, वो एग्जेम्प्टेड है, यानी उनको टाइपिंग टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि उनको एक परफॉर्मा, एक फॉर्मेट यहाँ पर एक्शन फाइव ई में इसका उल्लेख है, तो वो आपको मैं दिखाऊंगा आगे परफॉर्मा, तो उस परफॉर्मा को आपको वहाँ पर सबमिट करना है।
अब आते हैं दोस्तों पॉइंट नंबर थ्री में। तो देखिए यहाँ पर as already advise in C B T two result date 18/7/2022, the link for uploading of scanned copy of typing skill test exemption certificate issued by competent medical board will be provided in the website of respective RRBs. The link will be available from 25/7/2022 to 28/7/2022 up to 18 hour. The performer of typing skill test exemption certificate is enclosed and also available as annexure 5E of CEN one oblique two thousand nineteen. तो दोस्तों यहाँ पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका जो सर्टिफिकेट है, जो आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट जो एग्जाम्पशन सर्टिफिकेट है, मैं आपको नीचे दिखाऊंगा। ये आपका एनेक्सर फाइव ई जो नोटिफिकेशन, ओरिजिनल नोटिफिकेशन आया था NTPC का, तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। पेज नंबर थर्टी फोर होगा, ठीक है। और उसके बाद जो आपका लिंक है वो आपको पच्चीस सात से लेकर अट्ठाईस सात यानी तीन ब-, तीन का समय है, इसी बीच में आपको अपलोड करना है शाम छः बजे तक। उसके बाद पॉइंट नंबर फोर में आते हैं, the shortlisted P W D candidate whose six exemption of C B T S T should upload the scanned copy of typing skill test exemption certificate issued by competent medical board before the stipulated time. The candidate may view the status of their exemption for CBT-ST by 1/8/2022 on the same link. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि आप अपलोड कर देते हो, उसके बाद उसका रिजल्ट यानी आपका एक्सेप्ट हुआ या नहीं हुआ, आपका स्टेटस देखने के लिए एक तारीख को, याद रखिए एक अगस्त को स्टेटस आ जाएगा कि आपका एक्सेप्ट हुआ या नहीं हुआ, यानी आपको छूट मिली या नहीं मिली, इसका स्टेटस भी आप सेम जो लिंक आपको रेलवे प्रोवाइड करेगा उसी सेम लिंक पे क्लिक करके आप जान सकते हो, ठीक है। और उसके बाद पॉइंट नंबर फाइव में आते हैं, those candidate unable to upload the certificate may report at the allotted CBT ST venue along with the original typing skill test exemption certificate for seeking exemption. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि अगर आप अपलोड करने में सक्षम नहीं हो तो आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा कहाँ, वेन्यू में, यानी आपका जहाँ पर टाइपिंग टेस्ट होने वाला है वहाँ पर ओरिजिनल आप जो एग्जेम्पशन का सर्टिफिकेट है उसको लेकर वहाँ जाइए और वहाँ बताइए कि हम एग्जेम्प्ट है इसके लिए, तो वहाँ पर वो कंसिडर करेंगे, ठीक है। अब आते हैं पॉइंट नंबर सिक्स में। तो देखिए यहाँ पर the candidate are required to produce the same typing skill test exemption certificate in original during document verification, failing which is her candidature will be summarily rejected.
तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि आपको जो ये जो सर्टिफिकेट आप बनवाते हो ये आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम भी वहाँ पर लगेगा। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि अपलोड करने के बाद इसको फेंक दीजिएगा। अगर आप इसको फेंक देते हो या कहीं भुला जाता है तो आपका उम्मीदवारिता निरस्त कर दिया जाएगा। पॉइंट नंबर सेवन में आते हैं, the candidate advise to refer only to the official website for RRB for latest update on the recruitment process. Please do not be mislead by unauthenticated sources. तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको बिलीव करना है और कहीं दोस्त से कोई सोर्स में इन्फॉर्मेशन मिलता है उस पर बिलीव आपको नहीं करना है। और उसके बाद पॉइंट नंबर एट में बी अवेयर टोट, तो आपको सावधान रहना है दलालों से और रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है पूरा आपको मेरिट के बदौलत ही मिलेगा। सो फ्रेंड, ये दो तीन सूचनाएं थी जो NTPC उम्मीदवारों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, खासकर दिव्यांगजनों के लिए जिनका एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट कैसे अपलोड करना है। तो इस प्रोसेस को पूरा पूरी फॉलो कीजिए, वीडियो को पूरा जरूर देखिए, चैनल पे जितने वीडियोस आते हैं पूरा जरूर देखिए। और दोस्तों यही आपका है एनेक्सर फाइव ई, देखिए यहाँ पर, और ये आपको नोटिफिकेशन में भी देखने को मिल जाएगा। सो फ्रेंड, इसी को, यही आपका फॉर्मेट है, यही आपका परफॉर्मा है, इसी को फिलअप करके आपको अपलोड करना है और उसके बाद इसको संभाल कर रखना है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ये आपको वहाँ पर देना होगा। अगर आप भुला जाता है या फिर मिस हो जाता है तो आपकी उम्मीदवारिता को निरस्त भी कर दिया जा सकता है। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी लोग के लिए। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।